नमस्कार दोस्तों, A1 के स्टूडियो में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे studiomaster mini six U mixer में आवाज़ क्यों फट रहा है, नॉइज क्यों आ रहा है। तो दोस्तों ये वीडियो हमने मिजानुर रहमान भाईजान के लिए बनाया है, जिनका कहना है कि उनके पास studiomaster mini six U का एक मिक्सर है। इसमें देखिए दोस्तों दो आउटपुट है, लेफ्ट राइट। तो एक आउटपुट वो लेकर आईरिग से कनेक्ट किए हैं और फिर आईरिग को आउटपुट को उन्होंने मोबाइल पे कनेक्ट कर दिया है। उसके बाद जब वो ओपन कैमरा पे जो कि वीडियो ऑडियो रिकॉर्डिंग दोनों के लिए होता है, उसको करने के बाद भी उनका रिकॉर्डिंग पे साउंड क्रैक हो जाते हैं, फट जाते हैं, सी सी की साउंड आते हैं। उनको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या सॉल्यूशन दिया जाए। तो मुझे लग रहा है कि आपको सवाल समझ में आ गया होगा। तो चलिए इस सवाल के ऊपर हम वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, सॉल्यूशन क्या हो सकता है। दोस्तों उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अगर आपको जानकारी चाहिए तो शेयर करिएगा और चैनल में अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करिएगा, ताकि ऐसे ऐसे जो सवाल आप लोगों का है वो आगे क्लियर हो जाएंगे। यही सही सवाल, सेम सवाल दोस्तों आप अगर लाइव स्ट्रीमिंग कर रहे हैं, फेसबुक पे लाइव गा रहे हैं, आईरी का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो बिल्कुल आपके काम पे आएगा। चलिए इसको प्रैक्टिकली देखते हैं। तो दोस्तों अगर बात करेंगे मिनी सिक्स you का, तो उस पर भी ऐसे दो आउटपुट रहता है। तो समझने के लिए देखिए इसमें वो उन्होंने बताया कि एक लेफ्ट पे उन्होंने जैक केबल लगा लिया और फिर क्या किया, इसका दूसरा जो छोर है यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, उसमें इन्होंने आईरिग पे लगा लिया। देखिए ऐसे आईरिग पे ये दूसरा छोर इन्होंने लगा लिया। अब आईरिग का जो आउटपुट है उन्होंने मोबाइल पे लगा लिया। तो सिंपल सा तरीका है, इतना ही उन्होंने कनेक्शन किया। अब इसके साथ ये क्या कर सकते हैं मैं बताता हूँ, साउंड क्यों इनका फटा फटा आ रहा है। मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, यहाँ पे राइट में चाहे वो दूसरे चीज़ के लिए लिए होंगे, तो होता क्या है सिक्स you में, इसमें जैसे लेबल स्टेरियो दे दिया है, लेकिन सिक्स you में आपको लेफ्ट राइट दो मिलता है। तो अगर आपने लेफ्ट से लिया हुआ है तो आपको करना क्या है, जो साउंड फटने की जो आ रही है ना, तो मतलब आपकी यहाँ पे व्यू मीटर बहुत ज़्यादा आ रहा है। तो यहाँ पे अगर माइनस पाँच तक रहता, माइनस दस से पाँच के बीच में रहता है आपका आउटपुट, तो बेस्ट रहता है। लेकिन अभी ऐसा नहीं हो सकता कि अगर लाइव आप कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको ज़्यादा उठाना पड़ता है, तो ये राइट वाला जो आउटपुट है आपका ज़्यादा आपको चाहिए होता है, वरना साउंड अच्छा नहीं आता है। इसीलिए हम क्या कर सकते हैं, मैं आपको बताता हूँ। मिनी में क्या होता है, यहाँ पे लेफ्ट राइट दो होता है, तो उसमें लेफ्ट राइट दोनों होता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इस तरह से अगर आपको लेफ्ट में ज़्यादा कम वॉल्यूम छोड़ना है, क्योंकि आपका फट रहा है, मतलब आपको लेफ्ट का वॉल्यूम जो लेवल है उसको थोड़ा कम कर दीजिएगा, पहली बात यह है। दूसरा सीसी का साउंड, सीसी का साउंड ज़्यादातर दोस्तों आता है अगर क्वालिटी लो होता है, या तो अगर आपने गेन का सेटिंग, तो यहाँ पे से गेन इसका है तो इसका भी गेन होगा वहाँ पे, तो गेन का सेटिंग कोशिश करें फिफ्टी परसेंट पे रखने के लिए, है ना, फिफ्टी परसेंट पे आप रखें उससे ऊपर मत जाइए, जितना कम रखेंगे फोर्टी परसेंट तक रखिए। और यहाँ पे एक्स एल आर वाला केबल्स तो अगर होगा तो एक्स एल आर का इस्तेमाल करें, आ, तब तो वहाँ पे थोड़ा कम रहता है। नहीं तो अगर एक्स एल आर वाला नहीं है तो जैक वाला अगर यूज कर रहे हैं तो आपको भाई वहाँ पे तो थोड़ा सा बढ़ाना पड़ता है, लेकिन कोशिश करें कम करके यहाँ से लेवल थोड़ा बढ़ा के बढ़ाने की कोशिश करें उस चैनल का लेवल। बाकी यही चीज़ है। और ज़्यादा सेंसे चेंचे इसलिए भी हो रहा है अगर आप बोलूँगा क्योंकि कम रेंज वाले जो मिक्सचर्स होते हैं, चाहे कोई भी कंपनी का हो, सस्ते से सस्ता मिक्सचर जो होता है वो प्रॉब्लम थोड़ा उसमें होता है, होता ही होता है, थोड़ा नॉइज रहता ही रहता है। अब प्रीएम्प्स की वजह से ये नॉइज होता है। अगर आप इसको यहाँ तक जितना कम प्रीएम्प देंगे उतना अच्छा रहता है, जिसमें कंप्रेसर रहता है उसमें थोड़ा अच्छा रहता है, इसलिए थोड़ा अच्छा क्वालिटी का मिक्सचर जरूर लीजिएगा। और दूसरी बात है, ये जो आईरिग है ये सस्ता वाला आईरिग होता है, लेकिन अगर आप अच्छा क्वालिटी का आईरिग लेके जाएंगे तो शायद आपको ये प्रॉब्लम आपको देखना ना मिले। लेकिन फिर भी अगर आपको लग रहा है कि नहीं मेरा सिस्टम थोड़ा सही है, आ, इतना अच्छा नहीं है, तो पहली बात है अगर आईरिग की वजह से भी हो सकता है, क्योंकि ये आईरिग जो होता है ना ये चाइनीज आईरिग होता है, ओरिजिनल आईरिग का कीमत तीन से चार हजार होता है। तो अगर ये हो, ये भी हो सकता है क्योंकि ये सात दिन का वारंटी के साथ आता है आईरिग। तो आपको करना क्या है, इसको रिप्लेस कर देना है, इसको रिप्लेस करके दूसरा लीजिए, फिर ट्राई करिए। कोशिश करें एक अच्छा मिक्सर में आई जो भी आप आईरिग जब लाते हैं तो एक अच्छे मिक्सर में उसको ट्राई करें। अगर वो मिक्सर वो आईरिग सही से काम कर रहा है, इसका मतलब है आपका आईरिग ठीक है लेकिन आपका सिस्टम खराब है। केबल का भी अच्छा क्वालिटी का केबल इस्तेमाल करें, ज़्यादा लंबा केबल यूज ना करें, लंबा कर रहे हैं तो अच्छी क्वालिटी का केबल का इस्तेमाल करें। और मोबाइल जो है, जो सपोर्टिव मोबाइल है उसमें ट्राई करें। और आप लाइव स्ट्रीम भी उस टाइप कर सकते हैं, उसको भी ट्राई कर सकते हैं, ओपन कैमरा भी कर सकते हैं, फेसबुक का लाइव स्ट्रीमिंग भी आप ट्राई कर सकते हैं एक बार। तो ट्राई करें, अगर आपको गलत लगे तो सात दिन के अंदर इसको रिप्लेस कर दीजिए, दूसरा लीजिए, फिर ट्राई करें अच्छे वाले सेटअप पे लगा के। क्योंकि ये जो सेटअप्स होता है ना, ये जो मिक्सचर्स होते हैं, ये इसमें नॉइज होता ही होता है, क्योंकि मेनली प्रीएम्प्स इनकी अच्छे नहीं होते हैं, ज़्यादा गेन खोलना पड़ता है। जब गेन आप ज़्यादा खोल देते हो तो आपका नॉइज आना लाजमी है, सीधी सी बात है। तो मुझे लग रहा है कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा सेटअप के बारे में। जैसे आईरिग वाला सेटअप यही है, बहुत सिंपल सा सेटअप है। और यहाँ पे कोई अगर चाहेगा जिसके पास है तो ये छोटा सा सेटअप है, तो आप ऐसे आईरिग से लेके फेसबुक स्ट्रीमिंग भी कर सकते हो। तो ये वीडियो मल्टीपर्पज हो गया आपके लिए। तो यहाँ पे आप हेडफोन लगा सकते हो, यहाँ पे लगा के इसमें सू कर सकते हो। अब बाकी कुछ लोग का सवाल आता था एम एक्स में भी थोड़ा थोड़ा नॉइज जो है, नॉइज की बात वही है कि अगर आप खोलते हो तो नॉइज आता ही आता ही है और इसको आप रोक नहीं सकते। छोटे मिक्सर में तीन हज़ार से चार हज़ार वाले मिक्सर में आप रोक नहीं सकते नॉइज को। रोकना का एक ही तरीका है कि यहाँ से थोड़ा कम करें, अगर ज़्यादा भी कम कर दिया तो पावर नहीं मिलेगा।
वो भी है। और रनिंग समय पे ज़्यादा ये जो नॉब्स है उसको छेड़खानी ना करें, पहले से सेट करके रख लीजिए जितना नॉब होना है। रनिंग के टाइम पे इसको एक बार आपने कनेक्ट कर लिया उसके बाद इसको छेड़खानी ना करें। मैंने देखा हूँ कि ये जो नॉब्स होते हैं ना, रनिंग के टाइम पे अगर आप करते हैं तो इसमें ज़्यादा नॉइज आ जाता है। एक बार वो चरचर हो गया जिस पोजीशन पे तो वो कंटिन्यूअसली वो रह जाता है। मेरा एक्सपीरियंस यही है, इसीलिए आप पहले से थोड़ा सेट करो, लाइव जाने से पहले या रिकॉर्ड करने से पहले मोबाइल पे इसको पूरा सेट करके देख लो, चेक कर लो, फिर आपको सही लगा, नॉइज नहीं आ रहा है, तब जाके जाइए। क्योंकि मैंने देखा हो कि बीच में अगर आप इसको घुमाते हो या किसी को एडजस्ट करते हो तो नॉइज एक बार शुरू हो गया मतलब वो पूरा टोटल रिकॉर्डिंग में ही वो नॉइज रहता है। चाहे कोई भी कंपनी का लीजिए, मैं अभी आपके सामने एम एक्स का दिखा रहा हूँ, तो मिनी अभी आ, स्टोर में है, इसीलिए एक ही चीज़ है, मिनी में भी वही चीज़ है मैं जैसे आपको बताया था। तो ये चीज़ें करें और फिर अगर प्रॉब्लम्स हो रहा है तो फिर मुझे बताए। तो समरी ये हो गया कि पहले गेन का कम करें, गेन प्रीएम्प्स का गेन कम रखे। दूसरी बात है कि लेफ्ट, अगर लेफ्ट पे लिए हैं, अगर ज़्यादा फटफट का आवाज़ आ रहा है, यहाँ पे भी व्यू मीटर देखे, उसमें अगर कम कर सकते कम कर लीजिएगा। इसको आप अगर यहाँ से स्पीकर लिए हैं तो इसको बढ़ा सकते हैं आप राइट को, लेकिन लेफ्ट को थोड़ा कम कर दीजिए ताकि इसमें आपका थोड़ा कम जाए। फट रहा है मतलब गेन बहुत ज़्यादा है और इसलिए फट रहा है, सीधी सी बात है। नॉइज नॉइज आ रहा है मतलब गेन भी बहुत ज़्यादा है, तो गेन के ऊपर प्रीएम्प्स के ऊपर आपकी बहुत ज़्यादा निर्भर करता है। तो इसीलिए इस वीडियो को आपको बहुत सारा चीज़ समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा, और भी लाइव स्ट्रीमिंग और इसके रिलेटेड अगर कुछ भी हेल्प चाहिए तो अबाउट सेक्शन में हमारा नंबर है। अगर आपको भी कोई सेटअप लेना है कौन सी बजट में, तो उसके लिए आप संपर्क कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर आपको अबाउट सेक्शन में है वहाँ पे, तो आप वहाँ जाके भी आ, देख सकते हैं और वहाँ पे कांटेक्ट करके आप कोई भी कोर्स भी कर सकते हैं। अगर आप पूरा सीखना चाहते हैं, पूरा सेटिंग एक एक चीज़ का सीखना चाहते हैं, छोटा मिक्सचर हो, बड़ा मिक्सचर हो, जितना भी बड़ा मिक्सचर हो, एम्पलीफायर हो, dj सेटअप का हो, ट्यूनिंग हो, जो भी है आपको करना है, आपका साउंड सेटअप को कुछ अगर नया खरीदना चाहते हैं, कुछ नया, तो उससे पहले एक बार जरूर कंसल्ट कर लीजिए। ट्रेनिंग का सारा काम होता है, फ्री वाला भी हमारा कोर्स रहता है, पेड वाला भी कोर्स है, तो आप जब चाहें जो भी चाहे उससे संपर्क कर लीजिए उस नंबर पे, आपका नंबर जो है वो आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो पे इतना ही। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, स्वच्छ भारत। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। जय हिंद।